अब Rahul Gandhi के शक्ति वाले बयान पर विवाद बढ़ गया। पीएम Narendra Modi ने Rahul की शक्ति को भी भुना लिया। शक्ति वाले बयान पर Rahul Gandhi को पीएम Modi ने ललकार दिया। लोकसभा चुनाव से ऐन पहले Rahul Gandhi को एक और बयान भारी पड़ गया। Rahul Gandhi देश की सबसे पुरानी पार्टी कांग्रेस के आलाकमान कहे जाते हैं। अध्यक्ष न रहते हुए भी कयास ये लगाए जाते हैं कि पार्टी में जो कुछ भी हो रहा है वो उनके नेतृत्व में ही हो रहा है, उनकी देखरेख में ही किया जा रहा है। अगर ऐसा है तो जिस तरह से कांग्रेस गर्त में जाती जा रही है उसका ठीकरा भी Rahul Gandhi के सिर पर ही फोड़ना चाहिए, क्योंकि सर्वे सर्वा तो पार्टी के Rahul Gandhi ही कहे जाते हैं। लेकिन ये कैसे सर्वे सर्वा हैं जो कुछ भी कहने से पहले सोचते नहीं और हमेशा कुछ ऐसा कह जाते हैं कि विरोधियों के हाथ में उनके खिलाफ कोई ना कोई हथियार थमा देते हैं। अब कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष और वायनाड से सांसद Rahul Gandhi के शक्ति वाले बयान को ही ले लीजिए। 17 मार्च को मुंबई में न्याय यात्रा का समापन करते हुए Rahul Gandhi को लोकसभा चुनाव से पहले अपने लिए माहौल तो बनाना ही था, बनाया तो ऐसा कि Modi के हाथ में मानो तलवार थमा दी हो। Rahul Gandhi ने कह दिया, हिंदू धर्म में शक्ति शब्द होता है, हम शक्ति से लड़ रहे हैं। अब सवाल ये उठता है कि जिस शक्ति का जिक्र Rahul Gandhi ने किया है, आखिर वो शक्ति है क्या? इसको लेकर असमंजस की स्थिति बनी ही हुई थी कि Bjp ने यह बाजी अपनी तरफ कर ली। Bjp ने Rahul Gandhi की शक्ति वाली बात पकड़ ली और शक्ति को देश की माताओं बहनों से जोड़ दिया और ऐसा जोड़ा कि पीएम Modi ने खुद ही इस बार खुले तौर पर Rahul Gandhi के खिलाफ मोर्चा संभाल लिया। पीएम Modi ने लोकसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान होने के बाद लोकसभा चुनाव से ऐन पहले Rahul के बयान पर Rahul को जबरदस्त तरीके से ललकार दिया है। पीएम Modi ने Rahul के शक्ति वाले बयान पर कटाक्ष करते हुए कह दिया है कि वो शक्ति के लिए जान दे देंगे। तेलंगाना के जगतियाल में चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi ने कहा, कल मुंबई में इंडिया अलायंस की रैली थी। चुनाव घोषित होने के बाद इंडिया अलायंस की पहली और उनके लिए सबसे महत्वपूर्ण रैली थी। उस रैली में उन्होंने घोषणा पत्र जारी किया और उनके घोषणा पत्र का ऐलान है कि मेरी लड़ाई शक्ति के खिलाफ है। फिर अपनी इसी बात को आगे बढ़ाते हुए पीएम Modi ने कहा, एक और शक्ति के विनाश की बात करने वाले लोग हैं और दूसरी तरफ शक्ति की पूजा करने वाले लोग हैं। मुकाबला 4 जून को हो जाएगा कि कौन शक्ति का विनाश करता है और कौन शक्ति का आशीर्वाद प्राप्त कर सकता है। सुनिए जरा पीएम Modi किस तरह से Rahul Gandhi की शक्ति वाले बयान के खिलाफ तेलंगाना में हुंकार भर रहे हैं।
जहां से इंडी अलायंस ने अपनी घोषणा पत्र जाहिर किया और उन्होंने कहा है कि उनकी लड़ाई शक्ति के खिलाफ है। मेरे लिए हर मां शक्ति का रूप है, हर बेटी शक्ति का रूप है।
और मेरी इन माताओं बहनों की तरफ से, माताओं बहनों, आपको मैं शक्ति के रूप में पूजा करता हूं। मैं भारत मां का पुजारी हूं। मैं आप शक्ति स्वरूपा सब माता बहन बेटियों का भी पुजारी हूं। और जिन्होंने कल शिवाजी पार्क में इंडिया अलायंस ने अपना घोषणा पत्र शक्ति को खत्म करने के लिए किया है, मैं इस चुनौती को स्वीकार करता हूं और मैं इन शक्ति स्वरूपा माताओं बहनों की रक्षा के लिए जान की बाजी लगा दूंगा, जीवन खपा दूंगा।
सुना आपने कैसे पीएम Modi ने विरोधियों को शक्ति की बात पर ललकार दिया है, कह दिया है कि शक्ति के लिए मैं अपनी जान की बाजी लगा दूंगा, पूरा जीवन खपा दूंगा। कुल मिलाकर Rahul Gandhi या कहें इंडिया अलायंस के कई अन्य वारों में से पीएम Modi पर किया गया ये वार भी उल्टा उन्हीं पर हावी हो गया। इससे पहले आप सोशल मीडिया पर जाकर देखेंगे तो हर जगह नाम के आगे आपको modi ka parivar लिखा दिखाई देगा। ये भी विरोधियों के खिलाफ Bjp का भुनाया हुआ एजेंडा है। लालू यादव ने पीएम modi का परिवार नहीं होने के लिए उन पर तंज कसा था। सोशल मीडिया पर कैंपेन ही चल गया, मैं हूं modi ka parivar. वहीं Rahul Gandhi के चौकीदार चोर है वाले बयान को कौन भुला पाया है। इसमें सुप्रीम कोर्ट से माफी मांगने पर अपनी सफाई पेश कर रहे हैं Rahul Gandhi, लेकिन फिर भी देश के प्रधान सेवक, देश के प्रधानमंत्री को चौकीदार कहकर उन्हें चोर साबित करने की पुरजोर कोशिश कर रहे हैं। इसी के जवाब में Bjp ने Rahul Gandhi के इस बयान को इतना भुनाया था कि लोकसभा चुनाव 2019 ही कांग्रेस को हारना पड़ा था। Rahul को लगा था कि उनका ये स्लोगन फेमस हो जाएगा और जनता का साथ उनको मिल जाएगा। ये स्लोगन फेमस तो हुआ था, लेकिन थोड़े अलग अंदाज में। सोशल मीडिया पर कई दिनों तक मैं भी चौकीदार ट्रेंड कर गया था। Bjp ने Rahul के बयान को कुछ ऐसे भुना दिया था। अब फिर से जब चुनावी शंखनाद हो चुका है, बिगुल फूका जा चुका है, तो पुरानी गलतियों से सबक लेने की बजाय Rahul Gandhi ने इस बार शक्ति को लेकर बयान दे दिया है, जिसे पीएम Modi ने अपने ऊपर ले लिया है। और फिर Rahul Gandhi को किस अंदाज में जवाब दिया है ये तो आपने देख ही लिया। वैसे Rahul Gandhi की गलतियों से सीख न लेने की इस आदत पर कुछ भी बोलने से पहले नहीं सोचने के इस रवैये पर आप क्या कुछ कहना चाहेंगे, कमेंट कर हमें जरूर बताएं।